Hello students, आज हम इस वीडियो में sources of capital को discuss करेंगे यहां में हम यह देखेंगे कि जब आपको capital चाहिए होती तो आप उसे किस जगह से कैसे raise कर सकते हैं finance कराने के क्या-क्या sources है अब अगर हम exam point of view से बात करते हैं तो exam में यह तो यह question आता है कि आप capital के sources को explain करें और यह sometimes क्या आता है कि working capital को कैसे finance किया जा सकता है उनके sources के बारे में बताईए तो यहां पे जो हम points discuss करने वाले हैं वो दोनों के लिए ही as it is same है अब working capital क्या होता है short term capital कहीं जाती है और वो day to day business के लिए होती है लेकिन वहां पे working capital में भी अगर जब आप kinds of working capital को देखेंगे तो एक आता है permanent working capital मतलब working capital का वो portion जिसको आपको हमेशे अपने business में बनाए रखना होगा तो permanent working capital को हम यहां पे जो भी long term sources होते हैं उनसे हम finance कराते हैं तो basically यह जो आप sources of capital यहां पे देखेंगे वो working capital की sources के बारे में पूछेगा तो भी वही आ जाता है और अगर simply capital की sources के बारे में पूछेगा तो भी यही चीज़े आ जाएंगे बस लिखनी का जो अप्रोच होगा उसके explanation का जो अप्रोच होगा वो थोड़ा change हो जाएगा अभी हम साथ में थोड़ा उसको discuss करते वे चलेंगे तो इसके through हम दो points कवर कर लेंगे जो कि दोनों ही important होता है तो sources of capital क्यों हो सता है हम finance कहां कहां से कर सकते हैं तो या तो जो आप capital एकठा कर रहे हैं वो ऐसे source से एकठा कर रहे हैं जिसका payment आपको जिसकों को payback जो करना होता है pay off करना होगा, return देना होगा वो काफे लंबे time के लिए हैं तो एक उतर long term source मतलब लंबे time के sources से हम पैसे raise कर रहे हैं और दूसरा क्या हो गया, short term source जो साल भर तक के लिए ही आपको पैसे थोड़ तो time के लिए पैसे प्रोवाइड कर आ रहे हैं तो वो short term sources हो गया है अब long term sources generally companies जो होती है वो capital कहां से कठा करती है long term sources को prefer करती है पर इसका मतलब यह नहीं कि short term sources को prefer नहीं किया जाता है short term sources से भी capital raise की जाती है ठीक है अब working capital अगर आप finance करने के बारे में पूछ रहे होंगे तो वहां long term capital में कौन से sources होंगे वो किसको finance करेंगे क्योंकि working capital तो short term है तो हम वहाँ पर कैसे long term sources को देखेंगे तो जो working capital का permanent portion है उसको कौन finance करेगा long term sources और जो आपके fluctuating working capital का portion है वो कौन finance करता है short term sources के थूफ finance किये जाते हैं तो अब हम बात करते हैं long term में क्या-क्या sources होते हैं हम देखते हैं कि अगर हमें लंबे समय के लिए पैसा चाहिए तो हम own source से लिए own source का मतलब हो गया जिसमें ownership transfer होगी मतलब उन sources से लिए जो रो owner बन जाएंगे वो पैसे वो capital आपको इकठा करने में help करने वाले हैं या borrowed sources या आप उधार के form में loan के form में आप अपनी capital इकठा कर रहे हैं तो लंबे समय के लिए आप capital लेके जा रहे हैं आप ऐसे sources को अप्रोच कर रहे हैं क्या कहेंगे कि जब company shares को issue करके इपनी capital इकठा करती है तो यह सबसे important source माना जाता है यहाँ पर क्या होता है दो तरीके के share issue करती है company या तो equity या तो फिर preference share issue करती है preference shares में preferential rights हो जाते है shareholders के पास और equity shares क्या होते हैं owners होते हैं real owner कौन कह जाते है equity shareholders कहे जाते हैं ठीक है preference shares holders जब जाते हैं तो उनको redeemable या irredumable nature की basis पे उनको issue किया जाता है clear है यह हम issue of shares में लिखेंगे तो यह बहुत है important source है जिसके through capital raise की जाती है अब अगर working capital को finance करने में लिख रहे होंगे तो क्या लिखेंगे कि share को issue करके return earning मतलब profit का वो portion जो आपने retain करके रखा है इकठा करके अपने pass रखा हुआ है तो retained earning भी capital के लिए एक important source बनता है यह अपके past profit के कुछ portions वो portions होते हैं जिनको आपने future में expand करने के motive से retain करके अपने पास रखा हुआ है ठीक है यह free reserve का part होती है मतलब इन पे कोई obligation नहीं है जैसे debenture redemption reserve है तो debenture redemption reserve क्या हो गए यह reserve तो है लेकिन यह किसी specific purpose के लिए है कि जब debenture को redeem कराना होगा तब हम इस reserve से पैसा इस्तेमाल करेंगे तो जो retained earning है वो आपकी अपनी earning है अब इस earning को as a capital आप अपने बिजनस को शुरू करने में लगा सकते है बिजनस का दूसरी branch expand करना चाहरे है बिजनस को दूसरी branch open करना चाहरे है वहाँ use कर सकते है तो that is return earning तो यह भी एक own source है और एक long term source है capital के लिए तो जितने भी free reserves होते हैं general reserve वेगेरा तो यह सारे के सारे reserves क्या होते हैं आपकी capital के लिए अच्छा source बन जाते है क्योंकि पैसे इकठा हैं और इनसे आप अपने business को expand कर सकते हैं बिजनस को start करने में एक इसाब help करते हैं और last क्या होगे sale of fixed assets तो sometimes companies अपना capital इकठा करने के लिए उन्हें पैसे के लिए क्या करते हैं जो उनके long term assets है जो उनके fixed assets है जैसे बहुत एकर की जमीन आपके पास पड़ी थी तो एक fixed assets होगे लैंड वो fixed assets होगे अब उस उतने एकर की जमीन आपके पास पड़ी थी तो आप उस एकर की जमीन को आप sale कर रहे हैं और उससे होने वाले पैसे से आप अपनी capital इकठा कर रहे हैं तो यह क्या होगी एक source हुआ फिरांस का तो owned क्योंकि इसमें क्या ownership है इसमें आपके अपनी है कोई loan आपके उपस नहीं कोई obligation आपके उपस नहीं है तो owned sources में issue of shares, return earning, reserves and sale of fix assets आता है अब borrowed sources क्या होगी बॉर्वर स अब इनको return करने का मतलब यह नहीं कि इनको फाइदे का कुछ portion return करना है इनको return करना है इनके principles, इनके principles के लिए इनकी costing return करनी है तो यह दो source करते हैं यह तो deventure लेते हैं या long term loan लेते हैं तो आपने देखा होगा कि जब आप balance sheets वगरा frame करते हो तो देखते हैं 10% deventures holder, 7% devent deventures, 8% deventures, ऐसे लिखा होता है, यह क्या होता है कि company ने इतने deventure issue किये और इतने percent से 7% deventures का मतलब होगे कि deventures जो issue किये गे उनको 7% के rate से interest देना होगा, देखे deventures कुछ नहीं है, एक debt obligation, debt instrument है, जहाँ पर मान लेजे कि मैं एक company हूँ और आप Mr. A है, ठीक है, अब मुझ अच्छे उधार दे दीजी, तो आप ऐसे उधार देने आएंगे नी, तो मैंने क्या कहां आप से, कि मैं एक deventure issue कर रही हूँ, और मैंने वो क्या है, एक instrument है, एक security है, इसमें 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 लिख दिया, मेंशन कर दिया, कि एक debt instrument हो, इसमें 10% के rate से, आपको interest मिलेगा, ज जब 5 साल के बाद इसो redeem कराएंगे, तो इतने रुपए आपको मिलेंगे, तो मैं पार वैल्यू, redeem वैल्यू, वो सब इस instrument में mention कर दूगे, अब मैंने कहा कि ये मेरी company के deventure कौन खरीदना चाता है, तो आप क्या कहरो, कि अच्छा, ये instrument में purchase कर लेते हो, क्यों purchase कर लेते है क्योंकि इसके बाद मुझे interest मिलेगा, और 5 साल बाद मेरा पैसा भी मिलेगा, और प्लस मुझे 10% के rate से interest में मिलेगा, ये तो बहुत अच्छा है, तो आपने purchase कर लिया, और purchase करने का मतलब कि आपने वो instrument खरीद लिया, और मुझे अपने पूरी cap पैसे उठा के मुझे दे है, मेरा capital frame हो गया, that is venture, पर है क्या ये obligation है, डेवेंचर आपकी liability होती है, और कैसे liability हो, long term liability होती है, क्यों, यूग कि आपका पैसे 5 साल, 10 साल, 15 साल के लिए है, और 15 साल बद आप उसे return करेंगे, तिल देन आप उसको interest pay off करेंगे, दूसरा क्या है, long term loan, long term loan, sometimes companies क्या होती है, bank को approach करती हो, bank से लंबे समय के लिए loan ले लेती है, अपने project को finance करा देती है, आप देखेंगे कि कई builders कहते हैं, कि हमारी जो ये society है, वो इस bank से financed है, या हमारी इनको ये bank finance करेंगे, इसका मतलब क्या होगा, bank ने उनको loan दिया हुआ है, अब जब वो society develop हो जाएगी, सब sale हो कर दी उनके, तो ये borrowed sources होगे, डेविंचर and long term, long term sources clear हो गया, अब हम बात करते है, short term sources की, तो short term sources में क्या बात हो गई, short term sources में हम कहते हैं, ये वो sources हैं, जिनके through आपको, अब समय के लिए नहीं, कम समय period के लिए, short term tenure के लिए, short term periods के लिए, आपको loan मिलेगा, आपको finance की facility मि कर देगी, ओके, तो अब हम यहां पर देखते हैं, तो trade credit हो गया, bank credit हो गया, commercial paper हो गया, factoring हो गया, advance from customer हो गया, convertible venture हो गया, leasing हो गया, ये कुछ short term sources के, कुछ short term finance के sources हैं, तो मतलब यहां से आप पैसे raise कर सकते हैं, पर time period कम होगा, मतलब आपको साल भर में, और साल में, दो साल तक आपने उस पैसे का इस्तमाल किया, तो वो आपके लिए capital का part बन गया, आपके लिए काम आई वो, right, तो generally working capital हम short term sources से finance कराते हैं, लेकिन कौन सा portion finance कराते हैं, जो हमारा fluctuating होता है, अब जब मैं finance कराने की बात कर रही हूं, और working capital की बात कर रही हूं, तो मैं permanent or fluctuating कर र तो अगर पूरे working capital को finance कराने के लिए देखी तो हमारे पास long term भी अविलेबल है और short term भी अविलेबल है, हम किस से finance कराना चाहते हैं, यह company पे depend करती है, तो जब आप answer frame करेंगे, तो आप पूरे answers में लिखेंगे, कि long term के यह sources हो गए, short term के यह sources हो गए, हम working capital में permanent के लिए finance कराते हैं, यहां से हम fixed capital को finance कराते हैं और यहां short term sources से हम अपने working capital को finance कराते हैं, उसके लिए कई sources हैं, तो हम यहां पे इस वीडियो में trade, credit, bank, credit, commercial, paper, factoring को बहुत अच्छे से in detail discuss करेंगे, तो यहां पे थोड़ा थोड़ा हम discuss कर लेते हैं, advance from customer क्या होता है, convertible venture या leasing के पारे में, देखे, short term sources of finance में तब आपको कम समय के लिए पैसा मिल गया, और पैसा मिल गया, तो आप उस पैसे का इस्तमाल कर रहे हैं, अपने business को run कराने करें तभी तो वो capital के ला रही है आपके लिए, ठीक है, तो अब यहां पे advance from customer कैसे हो गया, जैसे आपने देखा होग कि sometimes movies बेगर में देखा होगा, कि लोग कहते हैं कि हमें इतना order मिला है, और उस order से मुझे इतना advance मिला हुआ है, अब हमें order complete करके इस date तक, इस due date तक देना है, क्योंकि हमने advance money ले ली है, तो यह क्या हुआ, वो advance से ही आपने production process complete किया, तो वो advance आपके लिए capital बनी न, तो customer से तो यहां पर क्या हो गया, customer से advance मिलना, इस तरह के projects या इस तरह की companies, जो companies customer के order पे चलती हों, उनके order से बात हो रही होगी, जैसे माल लेजे मुझे, मैं textile industry है, तो मुझे 500 या 5000 woolen का order आया, कि हमें ये इस तरह की material का तयार करना है, तो order आने से ही हम 5000 material उनके according, उनकी specific, उनकी प्रवाइड कर देंगे, 5000 बनाना शुरू कर देंगे, बिल्कुल ली, जब उन से हमें advance receive हो जाएगा, उस पैसे से हम उसको शुरू करेंगे बनाना, तो वो advance customer से receive होता है, वो किस का काम करता है, वो capital का काम करता है, that is advance from customer, convertible divinches क्या हो गया, मेरे divinches issue किया, पर अभी divinches क कैसे issue किया है, कि मैंने आपको option दे रखा है, कि आप जब चाहें से convert करा सकते हैं, आप चाहें तो इसको shares में convert करा के ownership ले सकते हैं, तो आप इस तरह से, और आप चाहें तो इसको redeem कर वा लीजेगा, तो convertible divinches का option आपको दे दिया है, तो ये भी कैसा होगा, short term source of finance होता हो, इसी तरह leasing होता है, जब companies lease पे देते, lease पे चीज़े दे के, अगर lease rent के थूरू income कमाती है, तो वो भी finance का एक source होता है, जैसे कि मालने चे मेरी company है, मेरी company में बहुत सारी buildings हैं, तो मैंने पैसे कठा करने के लिए, अपने business को capital provide करने के लिए, मैं अपने दो-चार building को lease पे दिया, तो वहाँ पे काम हो रहा है, दूसरे company के काम कर रही है, अब मैंने उन्हें 10-15 साल के lease पे दिया, कि 15 साल तक आप इस मेरी property का इस्तमाल कर रही है, leasing क्या हो गया, आपने use करने की power दिया, ownership transfer नहीं किया है, higher purchase भी short term sources का medium है, आप higher purchase से भी finance करा सकते हैं, short term finance, लेकि higher purchase तो leasing में difference यह है, higher purchase क्या करता है, आपको ownership transfer करता है, जबके leasing क्या करता है, right to use देता है, आप property का इस्तमाल कर सकते है, ownership हम आपको नहीं दे रहे हैं, तो मेरी company ने आपको क्या कर दिया, आपको 10-15 साल के लिए वो house या वो buildings आपको use करने के लिए permission दे दी, right, अब आप जब short term source of finance, clear है, और higher purchase में क्या होता है, same चीजे होती है, वहाँ पे goods भी जाता है, और last installment के साथ ownership भी transfer हो जाती है, अब हाँ, यह case अलग है, कि leasing में 2 तरह की leasing होती है, financial leasing और operating leasing, तो वहाँ पे financial leasing में आपको last में ownership भी चली जाती है, मतलब उसका time period भी ऐसा होता, पो उतना detail हम नहीं जाएंगे, इस हम short में यह चीज़े हम समझेंगे, ठीक है, अब हम trade credit, bank, credit, commercial, paper, factoring के बारे में discuss करेंगे, trade credit क्या होता है, trade credit जब seller यह supplier, जो product के seller यह supplier है, वो आपको credit पे, मतलब उधार देते है, मतलब trade क्या है, वैपार के लिए आपको उधार मिल रहा है, तो वै customers को credit देते हैं, ठीक है, कैसे जैसे मैं supplier हूँ, आप एक company है, अब आपकी company को क्या चाहिए था, आपकी company को raw material चाहिए था, तो अब वो raw material से आप क्या करते है, अब या तो आप shareware issue करके जो capital लिकठा कि उससे वो raw material खरी दिये, या आपने मुझे approach कि और मुझे से बोला कि आ आप कुछ समय के लिए मुझे वो raw material उधार पर दे दीजी, अब मैंने आपको उधार पर दे दिया, तो मैं supplier हुई raw material की और मैंने आपको credit पर raw material दे दिया, अगर पैसे होते तो भी आप यह raw material खरीते हैं, और बिना पैसे के आपको वही raw material मिल जा रहा तो आपके रहे तो finance क काम किया ना वो, तो that's why trade credit को short term source of finance कहा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगे, जो suppliers होते है, product के, raw material के, unprocessed, देखे consumer credit अलग होता है, trade credit अलग होता है, भी मैं यहाँ पर clear कर दूँगी, so trade credit में क्या हो गया, unprocessed raw material, product, जिनको अभी काम करना बाकी है, final consumer के पास की, नही हम उनको जब हम उधार देते हैं, तो वो क्या कहला है, trade credit कहला है, एक businessman को हम उधार दे रहे हैं, कि आप जाओ, मैं यह product से, मैं दे दे रही हूँ, आपको अपना काम complete करो, अगर के फिर बाद में मेरा पैसा वापस कर दीजिगा, business में यही चलता है, so that is all trade credit, right, तो यह आप आपको resell यह processing of goods के लिए पैसे उधार देते हैं, raw material दिया तो आप उसको process करोगे और ने goods बनाओगे, यह मैंने आपको कोई product दिया था, तो आप उस product को उसमें और कुछ add-on features डाल के उसको resell करोगे, तो आपको मैंने वो product उधार पे दे दिया, तो बात तो आपके लिए finance का काम हो गया, ठीक है, that is trade credit, so credit offered by seller or supplier is called trade credit or bills payable यह account payable, तो इसी trade credit को bills payable यह account payable भी कहा जाता है, right, जब seller यह supplier आपको उधार offer करते हैं, business के लिए, trade के लिए, वैपार करने के लिए, आप अपना business करो, हम आपको supply दे रहे हैं, आप उधार पे आपको माल पहुचा रहे हैं आप काम करना शुरू करो, तो that is called bills payable यह account, bills payable क्योंकि यह वो billing amount है, मैंने आपको समान raw material दिया, तो raw material तो मैंने 100 आपको उधार पे दिया, तो 100 का bill तो बनाया होगा, पर यह bill क्या denote कर रहा है, यह bill यह denote कर रहा है, कि इस bills के against payment करना बाकी है, payable है, that's why bills payable, यह bills अभी pay कर अपने को बाकी है, इनका payment बाकी है, due है, that's why bills payable, तो supplier ने आपको उधार दिया है, और आप उसे business कर रहा हो, ठीक है, receivable होता है, तो क्या हो जाता है, आपको उस bill से पैसे मिलने है, ठीक है, तो that is straight credit, अब यह consumer credit से बिल्कुल different होता है, क्योंकि consumer credit में क्या होता है, हम पने consumers क उधार समान देते हैं, ठीक है, finished goods, जैसे कि आप देखते हो, कि जो आपके, जैसे मालेजे, मैं mobile company को belong करते हूं, और मैं आप consumers को mobile loan पे दे रहे हूं, जिरो cost EMI, आपने सुना होगा, मतलब 0% के rate of interest पे आपको EMI बाना आकर, हम आपको mobile phone offer कर रहे हैं, तो यह हम आपको mobile phone यहां पर क्लिया जाता है, तो यह clear होगा, अब हम बात करते हैं, यहां पर क्या होगा, bank जो उधार लेती है, क्या, bank से जब आप उधार लेके, पैसे कठा कर रहे हो, और उससे बिसनस कर रहे हो, तो bank credit क्या होगा, bank credit short term finance का एक source है, short term period के लिए पैसे कठा कर सकते हो, उससे, इसमें क्या आता है, एक important होता overdraft, overdraft मतलब आपने सुना होगा OD account है, overdraft में क्या होता है, यह current account holders के लिए open है, सिफ मैं OD नहीं कहूंगे, जितने भी loan होते हैं, वो loan current account से ही open होते है, saving account से तो क्या open होता है, saving account तो आपके savings के लिए हैं, तो दूसरा क्या account बचा, current account बचा, तो current account, जितने भी loan खुलते हैं, वो किस account में क्या open होते है, current account में, तो अगर OD है, overdrawn है, तो किस account में खुलेगा current account holder का खुलता है, तो current account में आपके पैसे होता, तो ठीक है, जब आपके account में 2,00,000 रुपय था, और आपको 4,00,000 चाहिए, 5,00,000 चाहिए, 5,00,000 चाहिए, आपको provide कर देंगे आपका check bounce नहीं होगा that is overdraft that is called overdraft right तो यहां पे interest किस पे लेंगे हम क्या 5 लाग पे लेंगे नहीं हम लेंगे कितना जितना excess withdraw हुआ है excess कितना withdraw हुआ है 2 लाग तो account में थे ही थे 3 लाग excess withdraw हुआ 3 लाग हमने आपको extra दिया तो withdrawal जितना withdraw होगा उस पे interest लगता है तो 3 लाग पे interest लगीगा ठीक है तो और cash credit इसी तरह दूसरा bank credit कर एक अच्छा है जो business में लिया जाता CC loan तो cash credit क्या होता है यह भी आपका एक तरीके से current account पे लेते हैं इसमें क्या होता है जो limits oki Anton risk χुरत करेता bank fix करती आपकी CC Venat Come अब इतना overdrown कर इतना withdraw कर सकती है limit इतनी है withdrawal limit इतनी है अब कर सकती है yeah यहाँ पर जो security कर ठेक के लिए ए Harold अलो YouTube रखनी एक लिए तो नहीं पर्ती च्रूना जो security रखनी परती है ओं क्या होती होती है बस्टॉक çıkar होती है तो आप कमपनी बिजनस के लिए लोन ले रही है, कौन सा लोन ले रही है? CC, CC लोन इसलिए है कि बिजनस मैन लेते हैं, जनरल पबलिक उसले नहीं जाती है. अब करेंट अकाउंट पर ये लोन हो गया, अब आपको बिजनस चलाने के लिए लोन लेना था. तो अब हमने कहा कहा कि लोन के लिए आप क्या रखेंगे security, तो आप घर प्रॉपर्टी के paper तो नहीं रख रहे हैं, क्या बिजनस रन कराने के लोन ले रहे हैं, तो उसके लिए आप क्या कहेंगे, कि मेरे पास इतने का stock पड़ा हुआ है, मेरे इतने data हैं, तो इनके basis पे आप उसके against loan लेना चाहते हैं, तो क्या हमें उस साधे goods को उठा के अपनी bank में रखेंगे, बिल्कुल भी नहीं, तो हम क्या करते हैं, stock statement generate करवाते हैं, तो bank वो जो person है, जो loan लिया है, वो अपना stock statement बनाता है, क्या हमारे पास closing stock इतने की value के हैं, हमारे data इतने के हैं, जो हमको अ loan या आपके limit fix करती है, तो अब आपके दिमाँ में कोशन आना चाहिए, क्लोजिं स्टॉक तो बार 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 चेंज होगा, तो अगर जब क्लोजिं स्टॉक बार बार चेंज होगा, तो अब वस्ते बात है, stock statement भी change होंगे, तो that's why जो loan होता है, उसमें stock statement monthly या quarterly submit करना होता, monthly quarterly या half yearly, जिस तरह का loan profile हो आपका, ठीक है, तो that is CC loan, तो यहाँ पर इसलिक है, hypothecation of stock, हम मान लिये हैं कि आपका stock मेरे यहाँ पर, मेरी बैंक में as a security है, मान ने क्यों है, क्योंकि हमने उठा के रखने ही लिया घर पे, hypothecation है, ठीक है, तो यह एक तरीके से promise, आपकी जो भी withdrawal amount है, आपने जितने का loan video, हमने limit sanction के आपके 50 लाग की, लेकिन आपने अभी तक withdraw किया, ऐसे 20 लाग, तो loan का interest किस पे लगेगा, 50 लाग पे नहीं, 20 लाग पे लिखिएगा, लेकिन अगर यह housing loan होता, आपने घर बनाने के लिए लोन लिया होता, और आपने लोन लिया 50 लाग में, ठीक है, तो I hope आपको bank credit में काफी चीज़े clear होई होंगी, तो bank credit short term finance का एक source है, यहाँ पे हम trade bills को discount भी करते हैं, bank credit में हम trade bills को discount करते हैं, जैसे आपने देखा न, अब bills payable है, हमको payment मिलने वाली है, sorry, bills receivable है, हमको payment मिलने वाली है, तो हम क्या करेंगे, उस bill को अब ती म तो हम bank में जाके उस bill को discount करा लेते हैं, bank को बोलते हैं कि bill अपने पास रखो, और मुझे cash दे दो, तीन महिने बाद आपको payment मिल जाएगी इस bill से, ठीक है, तो bank अपना कुछ commission कट कर लेती है, और बाकी payment मुझे उस bill के amount के साब से दे देती है, that's why it's called discounting trade bill, हम bank में जाके discount तो bank ने आपको तीन महिने के लिए पैसे तो दे दी है, एक कागज के basis फे, अब तीन महिने के बाद जब वो party payment करने को आईगी, तो वो आपको नहीं करेगी, जिसके पास वो bill होगा, उसको payment करेगी, that is discounting of trade bill, letter of credit क्यों होते है, LC से बोलते हैं, तो जब business में क्यों होते हैं और मैं इंडिया में हूँ, और हमें business करना हैं, तो मैं ये नहीं कर सकती हैं, कि अपना product जो भी आपको export करना था, मैं उठा के export कर दूँ, पूरा, और पदा चला आपने payment ना की तो, जपान से payment मुझे नहीं रिसीवी, तो risk हैं यहाँ पे, similarly, जपान ने पूरी payment मुझे दे इसके लिए कुछ trust होना चाहिए, तो banks letter of credit issue करती है, LC जिसे बोलते हैं, तो यहाँ पे bank guarantee तरीके से लेती है, BG अलग है, अब तो हमारे इंडिया में LC allowed नहीं है, वैसे, क्योंकि LC से बहुत सारे fraud होते हैं, ठीक है, तो यह letter of credit bank issue कर देती है, कि हाँ इस person को मैं जान रहे हू और आप इनके against अपना business transaction कर सकते हैं, आप उधार काम कर सकते हैं, तो यह चीज़ LC होती है, ठीक है, अब public deposit क्या होता है, यह भी short term source of finance है, इससे भी पैसा company को मिल जाता है, और अपना business कर सकती है, यहाँ पे क्या होता है, कि fund को mobilize किता है, पैसा इकठा किया जाता है, कैसे, general public से, मतलब जैसे आपने देखा ने, bank में deposit होता है, तो bank में deposit कैसे होता है, कि bank में general public अपनी savings के पैसे लाके bank को deposit कर देती है, तो bank का तो यही function है, deposit को accept करना और loan को देना, तो वो bank के लिए कोई problem नहीं, लेकिन जब यही काम company करने लगे, तो उसको क्या बोलता है, public deposit, मतलब मैंने क्या बोला, कि जब company, general public से, पैसे, उनकी savings को अपने पास save करने लगे, जो काम किस का था, bank का, तो उसको बोलता है, public deposit, तो fund mobilized from general public out of their savings, अब यह करने का power तो आपको किस ने दिया, reliance बोले कि हम public deposit accept कर रहे हैं, तो reliance और general public जाके, reliance को deposit दे रही है, अपना savings का पैसे reliance की पास जमा करा रही है, bank के पास नहीं, अब ऐसी case में, reliance की पास यह करने की power होगी, तभी तो reliance करेगी ते, ऐसा कोई authorization हमको मिलता है, तो हमें companies act ने ऐसी power दी है, कि इसको companies को, section 73 के अंदर कि वो यह काम कर सकते हैं, ठीक है, अब कोई भी person bank, मतलब company को जाए, अपना deposit क करने, bank मन को ना जाए, जिसका काम ही यही है, ऐसा क्यों होगा, but obvious सी बात है, bank deposit के comparison, public deposit में आपको interest ज्यादा offer किया जाता है, companies rate of interest आपको ज्यादा प्रोवाइड करती हो, company को क्या होता है, अच्छा खासा पैसा मिल जाता है, ठीक है, अब यहां पे हम इसके इलावा क्या च करते हैं, हम अपना savings उठा के bank को देते हैं, बैंक क्या देती है, same अप company के साथ कर लो, आप अपनी savings उठा के company को देगे, तो company क्या देगे, आपको एक public receipt देती है, अब वो deposit receipt देती है, अब वो deposit receipt सारे terms and condition, rate of interest, सब कुछ उसकी back side पर लिखा रहता है, और वही वो प्रूफ होता है कि यह public deposit हुआ है, अब यहां पर हम कुछ terms and conditions की बात कर लेते हैं, कौन सी company और कब वो कितना तक public deposit accept कर सकती है, तो कहा गया कि कोई भी company paid up share capital और free reserve, उनका जितना भी है, paid up share capital मतलब जितनी capital उनके पास share से आई है, paid कर दी गई है, वो capital plus उनके पास जितने free reserves हैं, दोन आपने free reserve रखे थे, तो total कितना होगे hand rate, अब hand rate का 25% करेंगे, कितना आया, पचीस, इसका मतलब आप general public से पचीस तक कही deposit accept कर सकते हैं, ठीक है, तो उनका public deposit का amount exceed नहीं करना चाहिए, किससे उनके paid up capital plus free reserve के 25% से exceed नहीं करना चाहिए, मतलब अगर पैस 100 है, तो पचीस तक ही आप public deposit accept कर सकते हैं, उससे जादा अप accept नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एक government company हैं, तो आपको power जादा बढ़ा दी गई, आप 35% तक public deposit accept कर सकते हैं, 100 अब 100, अगर मेरे पास paid up capital और मेरा free reserve 100 है, तो मैं जनरल public से 35 तक का deposit accept कर वा सकती हूँ, तो वहाँ पे deposit public से लेने की जो limit है वह extend कर गई, तो 25% normal case में और 35% government के case में हैं, अब इसके advantage की बात कर लेते हैं, तो यह बहुत सिंपल है, बहुत less expensive है क्योंकि आपो जादा इसके लिए कामदाम नहीं करना पड़ा है, कोई जादा norms नहीं पूरे करने पड़ा हैं, आप एक advertisement की थूभी public deposit accept कर सकते हैं flexible है आप जब जितना चाहें आप उतना पैसे deposit एकठा करा सकते हैं, controls का कोई issue नहीं आने वाला है, company का पूरा proper control रहता है, और आप company की assets के पैसा, जब भी company कोई पैसा पाती है, source of finance में आपने देखा, वो अगर बैंक से लोन लेने जाती तो भी उसको कोई security रखने परती है, shares issue करती है, तो उसको ownership देना पड़ता है, उसको कुछ ना कुछ करना पड़ता है, यहाँ पे publics deposit accept करेंगे, कोई charge नहीं है, charge मतलब उनके किसी भी assets के, कोई भी assets ऐसा security form में नहीं रखा गया, assets बिलकुल free है, हाना charge नहीं create किया गया, कोई उस पे obligation नहीं रखी गया, कि यह assets loan है, ऐसा scenario नहीं रहता है, no charge or no assets, ठीक है, यह public deposit का बहुत अच्छा फाइदा होता है, अब हम इसके पार disadvantage हो देखते हैं, तो uncertainty होती है, बहुत uncertain होता है, ठीक है, क्योंकि कब कितना रहेगा, कितना हम कर सकते हैं, यह चीज़ों में प्रॉब्लम आती है, temporary finance का source है, आप अपनी भी public deposit accept करती है, तो limited appeal है, कम लोग अप्रोच करेंगे आपको, not suitable for new companies, अगर आप एक नहीं कंपनी हो, और आप सोचे कि public deposit से पैसे कठा हो जाएगा, तो possible नहीं है, यह source of finance आपके लिए suitable नहीं होगा, क्योंकि company आपको जानती हैं, जिब जानती हैं तो आपको अपनी अब हमात करते हैं commercial papers की, तो commercial papers क्यों होते हैं, एक तरीकी का promissory note होता है, जो कि क्या होता है, निगोशियेबल होता है, इंडोर्स किया जाता है, delivery के लिए fit होता है, और इसकी एक maturity period fixed होती है, जो कि एक महीने से एक साल के लिए होती है, यह commercial paper की definition है, जिए इसको elaborate करके समझत प्रोमिसरी note क्यों होता है, प्रोमिसरी note मतलब मैं प्रोमिस करते हूं कि मैं आपको यह payment करूंगी, ठीक है, यह क्या हो गया, अगर मैंने एक कागज पर लिखके यह दे दिया, that is called promissory note, आप जितने भी note देखते हैं, रुपे, 2000 का note हो, 50 का note हो, 100 का note हो, 10 का note हो, 20 का note हो, उस पर आप देखे रहें कि मैं धारक को इतने रुपे अदा करने का वचन देता हूं, इसका मतलब I promise to pay, ऐसे लिखा रहता है, that is promissory note, आप जब किसी को 2000 का note दे रहे, इसका मतलब आप उसके लिए oblige थे, आपको payment करना था, और आप यह दे रहे हो, ठीक है, तो यह जितने रुपीज के note आप देखते हूं, इंडिया में, that is all promissory note, so commercial paper भी क्या, एक promissory note है, जहां पर, यह commercial paper में क्या लिखा रहेगा, इसका मतलब, उसमें mention रहेगा, कि मैं promise करते हूं, या मैं ये बात कह रहे हूं कि, सामने वाली party को इतने का payment किया जाएगा, या हम करेंगे, इस आपको issue किया गया, आपने पैसे मुझे देती, मुझे पैसा मिल गया, अब आप अगर चाहें, तो उसको किसी और को issue कर सकते हैं, तो वो किस चाहें, तो वो किसी और को issue कर सकते है, तो ये negotiable है, अहां commercial paper जिसके पास रहेगा, मैं payment उसी को करूंगी, ठीक है, मैं तब मैंने क्या किया था, जैसे, ऐसे समझे कि ABC company है, और Mr. X थे, तो ABC company ने commercial paper issue किया, तो जब issue किया commercial paper, तो X ने उसे खरीद लिया, खरीद लिया, तो उसने पैसे दे दी है, अब ABC company के पास पैसे आ गए, लेकिन पैसे return भी तो करने हैं, क्योंकि ये short term period के लिए, एक महीने से एक साल के पैसे चाहिए थे, तो Mr. X जो है, वो जाके Mr. Y को sale कर दी है, Y किसी और को endorse कर दी है, किसी और को negotiable कर दी है, तो ये process चल सकता है, लेकिन ABC company किसको पैसा वापस करेगी, ABC company उसको वापस करेगी, जिसके पास वो instrument होगा, that is, क्योंकि ये क्या है, endorseable है और negotiable है, ठीके, अब issue on discount basis, जब ये company issue करती है, तो इसको discount पैसे, सौक commercial paper है, मैं कहरे हूँ, I promise to pay, I will pay to 100 रुपीज, तो अब यहाँ पर मैंने प्राउमिस किया कि मैं आपको 100 रुपीज पै करूँगी, तो अब इस case में, आज मैं अगर 100 रुपीज पै करूँगी, तो अब इस case में, आज मैं अगर और रही हूँ आपको, कि मैं एक साल के बाद आपको 100 रुपीज पै वापस करूँगी, और आज आप 90 रुपीज दे दो, तो आप क्या होगे, आज आपने commercial paper खरीद लिया, और 90 रुपे में खरीदा, तो company, आपको तो मिला 90 रुपे में commercial paper, लेकिन जब आप commercial paper वापस करें तो आपको कितना मिलेगा, 100 रुपे मिलेगा, तो यह issue होता है, discount basis पे, ठीक है, और इसमें कोई collateral security नहीं होती, कोई additional securities इस पे involved नहीं होती, कोई charge create नहीं होता है, यह Japan and Western countries बहुत popular था, और हमारे इंडिया में RBI ने 1989 में इसको permit किया था, इसको permission देती कि आप issue कर सकते हो, time period यही है, और यह 5 के multiple में शुक्या था, 5 लाग, 10 लाग, 15 लाग, 20 लाग, 25 लाग, तो अगर एक single investors है, तो 25 लाग से कम का उसका नहीं होना चाहिए, इसका investment amount commercial paper में, और यह fully unsecured है, कोई security इसके against नहीं है, यह unsecured instrument कहलाता है, और इसको issuर्या जो dealer है, उसको repurchase कर सकता है, अब हम बात करते हैं कि कौन सी ऐसी companies जिनके पास यह पर है कि वो commercial paper issue कर सकती है, तो commercial paper issue वही company करेंगे, जिनकी tangible net worth जो है, वो 4 करोड से कम की ना हो, ऐसा कहा पर जो उनकी audit होई है, उनकी जो balance sheet की, जो latest audit report होगी, उनकी balance sheet की, उसके according कहा जा रहा है, कि उनकी tangible net worth है, वो 4 कर सकती है, हर company चाहे commercial paper issue करके पैसे कटा कर ले, तो ऐसा option available नहीं है, ठीक है, अब tangible net worth का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, कि जब आप उसकी total net worth देखने जारें, calculate कर रहे है, कि 4 करोड है या नहीं है, उस case में आप सब उनहीं को cover करेंगे, जिनको देखा जा सकता है, जिनको छ अब यहाँ पर एक और चीज़, कि वही company commercial paper issue करेगी, माल लिज़ आपकी company का network तो 4 करोड से जादा गाया है, लेकिन आपकी company को किसी भी rating agency ने अच्छा rate नहीं किया है, तो इन्होंने क्या कहा कि कोई भी क्रेट कोई भी company तब ही commercial paper issue कर सकती है, जब उसको अच्छी credit rating मिली ह क्रिसिल ने उसको P2 दिया हो, उसके securities को, ICRA ने A2 दिया हो, केर ने PR2 दिया हो, यह credit rating agencies है और उनकी rate करने का यह तरीका है, अब current ratio should be 1.33 to 1, कहने का मतलब company वही issue कर सकती commercial paper जिसका current assets और current liabilities का ratio 1.33 to 1, अगर मतलब current liabilities आपकी 100 है, तो जो आपकी current assets हो, वो 1.33 के multiple में होनी चा हो गया, इसके इलावा, वो जो company हो, वो एक से जादा stock exchange में, कम से कम कहीं ना कहीं तो listed हो, एक से जादा stock exchange में, उसके listing हो, है ना, आज यह से तो BST और NST में listed है, Reliance वे गएरा, Petrol A में, भारत Petrol वे गएरा, तो उसके listing हो, तभी वो company commercial paper issue कर सकती है, और आपके board of director ने आपक कोई authorize किया हो, कि आप commercial paper issue कर सकते हैं, जब यह सारी condition meet out होगी, तभी वो company commercial paper issue कर पाएगी, otherwise commercial paper के थूर, finance नहीं कठा किया जा सकता है, ठीक है, हम बात करेंगे factoring की, तो factoring क्या होता है, देखे, factoring में, जिससे मैंने बता है, bills payable और bills recevables, तो bills recevables क्या हो गया, आपको पता पता है, तो इसका मतलब क्या हो गया, कि इस bill से मुझे 50 लाख रुपे receive होने वाले हैं, future में, तो यह क्या कहलाएगा, bills recevables कहलाएगा, clear है, that is BR, हैना, तो क्या कहला है, factoring क्या होगी, कि जब business entities, अपने bills recevables को क्या करती है, third party को sell कर देती है, in discount, in order to raise fund, पैसे raise करने के लि देती है, that is called factoring, देखे, factoring एक process है, पूरा है, एक कोई term नहीं है, यह process है, जहां पे कुछ लोग involved होते है, basically, यहां होता क्या है, companies उनके पास जितने भी BR पड़े हैं, मतब ऐसे जितने भी bills पड़े हैं, जिनका payment उनको कुछ महीनों बाद कुछ, मतब बिदीना साल उसको payment जितने भी पड़े हैं, मतब आज उसका payment होने वाला है, कुछ महीनों में उसका payment मिलने वाला है, आप उन सारे बिल्स को कोई दो महने में मिला, को तीन महने मिला, कोई चार महने मिला, तो अलगरा date के bills पड़े हुए हैं, उनको मैनेज के ऐसे करेगी, तो company जनरली क्या करती इन बिल्स को किसी थर्ड पर्टी को सेल करके पैसा इकठा ङरेती है, आप अपना पैसा ले-लिया, काम कर रही है, और अब फैक्टर देखिए, कि उस बिल का वो रेसीव करें, मतब जो उनका क्लाइन था अब वो इस को बिल्स का पैमेंट देगा, जिसके पास वो बिल्स पढ जो बिल था आपका उसके सेलिंग होती है बिजनस में जो अपने इन्वोईसे इसुरू किये थे कि अज जो अपने कस्टमर को क्रेडिट दिया हुआ था उसको सेल कर रहे हैं आप चीक है यह क्या है आपको यह एक फिनांशल सर्विस है जो कंपने डिजाइन किया है कि को यह आपके रिस्वेबल्स को आप मैनेज करने वाला है जिसके जो रिस्वेबल्स के बदले आपको पैसा देने वाला है ठीक है दूसर कोन होगे क्लाइंट जिसका जिसका वो रिस्वेबल है वो डेटर वो परसन जिसका जो रिस्वेबल को सेल कर रहा है जिसे मेरा मेरे थे मेरा invoice था तो मैंने अपनी सारी invoice को ठाके factor को दिया तो मैं क्लाइंट कहला हूँगी ठीक है और जिसका bill था जो data party थी जिसको payment करनी थी जिससे मुझे payment receive होनी थी वो क्या कहलाएगा customer कहलाएगा तो buyer of goods data ठीक है तो data कहलाएगे आपके customer और data को जो bill issue किया गया था जिस company ने bill issue किया था वो कहलाएगा client और company ने उन सारे bill को जिसको sale कर दिया that is called factor तो company ने वो सारा bill sale कर दिया factor को factor क्या करता payment आपको दे देता देखिए process कैसे चलता है मैं यह पर डाइग्राम नहीं शो कर पार हूँ basically होता गया से है कि company मालो 100 की bills है तो company factors को 100 दे देती है 100 की bill दे देती है और factor क्या करता है अपना commission कट करता है और 75 to 85% उस bill के amount का आपको payment कर दीता है बाकी के 20 to 25% वो रोक के रखता है वो कब payment करेगा जब उसको आपकी customer से पैसा receive हो जाएगा तब वो आपको payment करता है ठीक है तो यह पूरा एक प्रोसे सर्कल चलता है तो यह क्या कहलाता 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 है तो यह क्या हो गगा तो यहां पर क्या हो गया आपका तीन महीने का चक्कर ही नहीं लगाना पड़ा आपका तुरन्ट डेटर कैश में के लि एक्रेडिट रिस्क था कि कल को क्लाइं आपको कस्टमर करें ना करें कहीं बाद डिफॉल्ट ना हो जाए तो वह अब रिसके साथ सोच्छीएट हो गया फ्टर के साथ फेक्टर उसको देखे हैं है यह अलग बात है कि यह अलग तरीके के होती है रिकोर्स नोन रिकोर्स तो वहां पर यह risk कमाटर कर जाता है लेकिन आप इसके advantage में यह बात लिख सकते हैं easy manage करना होता है आपको कोई ज़ुरत ही नहीं है factor sub manage कर रहा हो है times or resources की savings है आपकी ठीक है इसके disadvantage होते हैं यह expensive होती है क्योंकि इसमें stamp duties वेगरा होती है आप trust पर चीज़े कर रहे होते हैं पैसा आ रहा होता है तो यह इसमें थोड़ा expensive होता है और यह बहुत सारे documents इसमें maintain करने पड़ जाते हैं ठीक है इसका company की growth पर adverse effect पड़ता है क्लाइंस का कहीं पर कोई default हो रहा है तो factors में थार्ड पार्टी जो है उसमें problem आ रही है यह तब कई चीज़ों में उसमें issue आता है तो company की growth के लिए कहीं कहीं adverse आता है अब factor हर कोई नहीं बन सकता है उसके लिए C-B की guidelines दी जाती है के factoring के लिए भी क्या-क्या condition से कौन-कौन लोग factor बन सकते हैं ठीक है वो एक अलग matter है तो यह सारे disadvantage हो गए और इस तरह से सारे sources of finance आपने complete कर लिया चाहे वो capital का sources of finance पूछे और चाहे आपसे working capital के लिए source of finance पूछे आपको लिखना यही है सिर्फ approaches आपको अलग कर लेने होंगे तो I hope आपको clear हुआ होगा wish you all the best thank you so much